नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने Office Guru चैनल में। दोस्तों आज हम MS Word में सीखने वाले हैं कि MS Word document के अंदर अगर ruler नहीं है, जैसे कि देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरे पास ruler शो नहीं हो रहा, तो वो ruler कहाँ से हाइड होता है, कैसे डिस्प्ले करना है और उस ruler की छोटी सी हम सेटिंग कैसे चेंज कर सकते हैं, ये आज हम सीखने वाले हैं। दोस्तों शुरू करने से पहले आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने आपके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों देखिए अभी फ़िलहाल जो डॉक्यूमेंट मेरे पास ओपन है वो एग्रीमेंट कॉपी है दोस्तों, ठीक है। ये मेरी एग्रीमेंट कॉपी है और यहाँ पे मैं इसे कुछ इस पेज को इस तरफ ड्रैग करने वाला हूँ, ये इस एरिया को इस तरफ ड्रैग करना, लेकिन यहाँ पे मेरे सामने वो इंडेंट भी नहीं है और यहाँ पे ruler भी नहीं है। तो ruler आपको मिलेगा कहाँ पे? चलिए तो आपको यहाँ पे जाना है सबसे ऊपर जहाँ पे लिखे हैं कुछ टैब्स के नाम, तो वहाँ पे क्लिक करना है आपको व्यू टैब को। व्यू टैब को क्लिक करने के बाद यहाँ पे शो का एक ग्रुप है दोस्तों, यहाँ पे कुछ ऑप्शन है देखिए, जैसे कि लिखा है ruler, ग्रिड लाइंस और नेविगेशन पैन, ठीक है। यहाँ पे मैं अगर देखता हूँ तो ruler के सामने जो बॉक्स है उसके अंदर टिक मार्क नहीं है, तो जैसे मैं यहाँ पे माउस से सिंपल क्लिक करूँगा तो यहाँ पे डिस्प्ले हो गया मुझे ruler. और लेफ्ट साइड को देखिए, ठीक है। तो दोस्तों तो यहाँ पे टिक मार्क अगर हमने निकाल दी तो देखिए यहाँ से ruler ऑफ हो गया, यहाँ पे ऑन और ऑफ, ठीक है। तो ये है ruler का ऑप्शन जो आपको मिलेगा व्यू टैब के अंदर। आप इजीली ruler अप्लाई कर सकते हैं और ruler हाइड कर सकते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए दोस्तों अगर हम यहाँ पे रीड मोड पे है, व्यू टैब के अंदर रीड मोड पे, तो आपको ruler डिस्प्ले नहीं होगा, ठीक है। जब आप प्रिंट लेआउट इस व्यू में रहते तो आपको ruler डिस्प्ले होगा। तो इस व्यू को आपको सिंपली करना है एस्केप बटन को प्रेस करना है, तो आप बाहर आ जाएंगे और यहाँ पे ये प्रिंट लेआउट जो व्यू है ये by default MS Word के अंदर सेट होता है, ठीक है दोस्तों। तो ruler आपको मालूम हुआ, ruler अगर, अगर आपका डॉक्यूमेंट रीड मोड में ओपन है, अगर आप ruler ढूंढ रहे तो ruler वहां पे मिलेगा नहीं है दोस्तों। आपको सिंपली आपके डॉक्यूमेंट को प्रिंट लेआउट में रखना है और वो by default print layout view में ही रहता है दोस्तों, ठीक है। तो वहां पे आप इजीली वहां पे ruler अप्लाई कर सकते हैं और ruler रिमूव कर सकते हैं। चलिए दोस्तों हम छोटी सी सेटिंग भी देख लेंगे यहाँ पे, जैसे कि इस ruler में जो भी मेजर्स लिखे, जो भी पॉइंट्स दिए वन टू थ्री फोर, अगर ये inches में है या सेंटीमीटर में, इसे हम चेक करेंगे। अगर inches में तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं, अगर कन्वर्ट अगर वो सेंटीमीटर में है तो inches में भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो ruler के सेटिंग के लिए दोस्तों आपको जाना पड़ेगा फाइल टैब के अंदर। जैसे आपने फाइल टैब को क्लिक किया दोस्तों तो यहाँ पे सबसे नीचे देखिए ऑप्शन पे क्लिक करना है यहाँ पे, ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने Word के ऑप्शंस यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। इस डायलॉग बॉक्स में देखिए दोस्तों आपको जाना है सिंपली एडवांस ऑप्शन पे। इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अंदर देखिए बहुत सारे ऑप्शन दोस्तों, इसके ऊपर भी एक सेपरेट हमने video बनाया है दोस्तों, आप प्लीज चेक कर दीजिए। तो आपको इस स्क्रॉल को नीचे की तरफ ड्रैग करना है और आपको सर्च करना है दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले। देखिए दोस्तों ये डिस्प्ले ऑप्शन मिल गया। डिस्प्ले ऑप्शन के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे शो मेजरमेंट इन unit. तो unit अभी फिलहाल कौन से दोस्तों, inches के है, तो आप इजीली इसको चेंज करेंगे। देखिए इस ड्रॉप डाउन बॉक्स को क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप उस inches को सेंटीमीटर में इजीली कर सकते हैं। सेंटीमीटर को सिलेक्ट करना है और ओके बटन को क्लिक करेंगे, इसे थोड़ा हम नीचे ड्रैग करेंगे तो आपके आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाए। ठीक है, देखिए अगर millimetre करेंगे तो वो भी देखना है आपको। ओके बटन पे क्लिक कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पे उसके यूनिट्स चेंज हो गए। ठीक है, फिर से एक बार फाइल ऑप्शन, ऑप्शन बटन पे क्लिक करना है, एडवांस को सिलेक्ट करना है और थोड़ा सा नीचे ड्रैग करना है इस बार को, और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है डिस्प्ले। डिस्प्ले के अंदर देखिए इस मेजरमेंट unit को आप करेंगे सेंटीमीटर और कर दीजिए ओके बटन को क्लिक। तो देखिए ये नंबर्स के पॉइंट यूनिट्स कैसे आ गए। ठीक है, इस तरह के आप इजीली चेंज कर सकते हैं। चलिए अब इस सेंटीमीटर को कन्वर्ट करेंगे दोस्तों inches में। जो पहले जो मेजरमेंट था, जो unit से, वही मुझे चाहिए। तो मैं चाहूँगा फाइल ऑप्शन के अंदर और सिलेक्ट करेंगे ऑप्शन। ऑप्शन के अंदर हम जाएंगे एडवांस में। एडवांस में हम सर्च करेंगे, यहाँ पे लिखा है एडिटिंग ऑप्शन। हम चेक करने वाले डिस्प्ले कहाँ पे लिखा है, तो इस बार को नीचे ट्रैक कर दीजिए तो आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा डिस्प्ले। ठीक है, और यहाँ पे देखिए show measurement in units of centimetres को निकाल के आप inches में रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बस यहाँ पे ओके बटन को क्लिक करना है। ओके बटन को क्लिक करने के बाद देखिए ये unit से दोस्तों ये सेट हो गए inches के अंदर। तो दोस्तों ये था हमारा आज का सेशन कि अगर ruler आपके document में शो नहीं हो रहा तो उसे आप कैसे डिस्प्ले करेंगे, रिमूव करेंगे, हाइड करेंगे। ठीक है, और उस ruler की हमने कुछ छोटी सी सेटिंग भी देख ली जहां पे आप inches to centimetre, centimetre inches कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको ये मेरा सेशन, ये video पसंद आया होगा। दोस्तों प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और कमेंट करना मत भूलिए। धन्यवाद।